Interpersonal behaviour दो वर्ड होते हैं, इंट्रापर्सनल और इंटरपर्सनल। इंट्रापर्सनल जब आप खुद में बात करते हैं, खुद से बात करते हैं अकेले, वहीं पे इंटरपर्सनल जब आप किसी दूसरे व्यक्ति से बात करते हैं। तो interpersonal means between two person, जब किन्हीं दो पर्सन के बीच में कोई Communication हो रहा है, कोई बातचीत हो रही है, कोई एक्टिविटी हो रही है दो पर्सन के बीच में, तो वो इंटरपर्सनल हो गया। क्लियर। तो Interpersonal behaviour का मतलब क्या हो गया कि behaviour that take place during human interaction, यानी कि जब दो ह्यूमन आपस में बात कर रहे होते हैं तो उस वक्त जो भी बिहेवियर वो शो करते हैं वही चीज़ Interpersonal behaviour कहलाता है। तो ये क्या होता है, way in which people communicate with each other either verbally और नॉन वर्बली और बोथ। तो जब दो लोग आपस में बात करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, चाहे वो वर्ड्स का यूज करके करते हो, चाहे वो एक्सप्रेशन के थ्रू करते हो, बॉडी लैंग्वेज के थ्रू करते हो, तो वो चीज़ क्या कहलाती है, वो Interpersonal behaviour कहलाती है। It involves dyadic interaction. Dyadic interaction means two way communication होता है, ये नहीं कि खाली अकेले बोले जा रहा है सामने वाला सुन रहा है, नहीं, यहाँ पे डायडिक टू वे Communication होता है, यानी कि सामने वाला बोलेगा और आप भी बोलेंगे, तो ये टू वे होता है। और ये क्या होता है, गोल ओरिएंटेड होता है और इसमें हम कुछ ना कुछ डिजायर्ड रिजल्ट पाने की कोशिश करते हैं। बट ऑब्वियस बात है कि जब हम किसी दोस्त से, फ्रेंड से, कॉलेज में हम बातचीत करते हैं तो कुछ ना कुछ गोल होता है, कुछ ना कुछ रिजल्ट होता है जिसको हम अचीव करना चाहते हैं। आप अपने टीचर से बात करते हैं तो वो Interpersonal behaviour हो गया, टीचर से बात करते हैं, उसको विश करते हैं गुड मॉर्निंग सर या गुड मॉर्निंग मैम, तो उस वक्त ही आप बिहेवियर शो करो, कैसा बिहेवियर शो कर रहे हो, एक अच्छा बिहेवियर शो कर रहे हो, और कहीं ना कहीं आप जो है कुछ ना कुछ डिजायर्ड रिजल्ट पाने की कोशिश करते हो। वहाँ पे गुड मॉर्निंग आपने विश किया तो डिजायर्ड रिजल्ट क्या हुआ कि सामने से रिप्लाई होगा और सामने जो है कहीं ना कहीं ये टीचर्स को लगता है कि हाँ ये अच्छा बच्चा है, गुड बिहेवियर शो करता है, गुड बिहेवियर शो करता है। तो Interpersonal behaviour, तो आउटकम में भी कोऑपरेटिव और कॉन्फ्लिक्टिंग। जो आउटकम होता है Interpersonal behaviour का वो कोऑपरेटिव भी हो सकता है, कॉन्फ्लिक्टिंग, यानी कि आपने गुड मॉर्निंग विश किया तो सामने से भी गुड मॉर्निंग आ गया तो कोऑपरेटिव हो गया, आपने गुड मॉर्निंग विश किया सामने वाला मुंह बना के चला जाता है तो ये कॉन्फ्लिक्टिंग हो गया। क्लियर। तो कहीं ना कहीं ऐसा होता है। तो अलग अलग बिहेवियर शो होते हैं जब भी हम Interpersonal behaviour की बात करते हैं तो वहाँ पे अलग अलग बिहेवियर शो होते हैं। तो सबसे पहले एक टाइप का बिहेवियर आता है that is cooperative behaviour, सभी को पता है। Cooperative behaviour मीन्स ये म्यूचुअली ग्रेटिफाइंग होता है, two person is mutually gratifying, यानी कि आप सामने वाले की मदद कर रहे हो और सामने वाला आपकी मदद करता है, तो that is cooperative. Both person are engage in complementary behaviour, यानी कि एक दूसरे की लोग मदद कर रहे हैं, तो वो किस टाइप का बिहेवियर हो गया, cooperative behaviour हो गया। आपने भाई का कोई होमवर्क कंप्लीट किया तो भाई ने आपका भी कोई काम कर दिया, तो cooperative behaviour. वहीं पे आता है कॉन्फ्लिक्टिंग बिहेवियर। कॉन्फ्लिक्टिंग में क्या होता है कि ड्यू टू पर्सनैलिटी डिफरेंस या वैल्यू सिस्टम में डिफरेंस होता है, तो इसकी वजह से क्या होता है कि आप जो है कहीं ना कहीं लड़ते रहते हो, झगड़ते रहते हो। आपने देखा होगा भाई भाई या फिर भाई बहन या फिर दोस्तों में आए दिन झगड़े होते रहते हैं। तो क्यों झगड़े होते हैं? क्योंकि कहीं ना कहीं उनका पॉइंट ऑफ व्यू, उनका एटीट्यूड, उनकी जो वैल्यू सिस्टम या फिर पर्सनैलिटी डिफरेंस होती है और इस वजह से वहाँ पे वो कॉन्फ्लिक्ट होता रहता है। तो यहाँ पे ही जो उनको समझने की जरूरत पड़ती है कि कैसे वो cooperative behaviour लेके आए, क्योंकि बेस्ट बिहेवियर क्या है, cooperative behaviour है। तो पॉजिटिव थिंकिंग लेके आना होता है, म्यूचुअल ट्रस्ट होना चाहिए, या फिर आपके लिए एम्पैथी यानी कि दूसरे की फीलिंग को समझने की क्षमता होनी चाहिए, कर्टिसी दूसरे के लिए रेस्पेक्ट होना चाहिए। तो अगर ये सारी चीज़ें हैं तो कॉन्फ्लिक्टिंग बिहेवियर नहीं आएगा। क्लियर।
तो एक तो हो गया cooperative behaviour शो करना कि जहां आप दूसरे की मदद करते हो सामने वाला भी आपकी मदद करता है। एक हो गया कॉन्फ्लिक्टिंग बिहेवियर जहां पे आप लड़ते झगड़ते रहते हो। दूसरा वहीं पे आता है aggressive behaviour. Aggressive behaviour क्या हो गया कि यहाँ पे एक पर्सन लड़ता है, in it a person stand for his own right in such a way that the right of other are violated. यानी कि आप अपना फायदा करने के चक्कर में, अपनी राइट्स को बचाने के चक्कर में आप दूसरे की राइट्स को वायलेट कर देते हो, उसको नष्ट कर देते हो। तो वही चीज़ क्या कहलाता है aggressive behaviour. Aggressive behaviour मतलब गुस्से में, गुस्से में आके या मार पीट के अपना काम करवा लेना। अपन, आपने अपना काम करवाया है, आप सही थे, आप ये गलत नहीं थे, लेकिन आपने दूसरे को वायलेट, दूसरे की राइट्स को वायलेट करके आप उसको मार के काम करा रहे हो, तो उसकी कहीं ना कहीं राइट्स वायलेट हुई हैं, ठीक है। तो आपका भी काम हो गया लेकिन आपने सामने वाले का राइट्स वायलेट कर दिया, तो उसको हम कहते हैं aggressive behaviour, गुस्से में। This behaviour humiliates, dominate और puts other person down rather than simply expressing one's own emotions और थॉट। यानी कि आप जहां पे अपना बात और इमोशन को, थॉट्स को एक्सप्रेस करके अपना काम करवा सकते थे, वहां पे आपने सामने वाले को डोमिनेट करके उसको नीचे गिरा के, उसको जो है मार के आप अपना काम करवाते हो, तो उस चीज़ का बिहेवियर क्या होता है, aggressive behaviour. It is attack on the other person. यहाँ पे क्या होता है कि वो पर्सन क्या होता है, दूसरे पर्सन को अटैक कर देता है। फिजिकल वायलेंस एग्जाम्पल हो गया, जैसे बीटिंग, बाइटिंग हो गया, हिटिंग हो गया, किकिंग हो गया, वर्बल हॉस्टिलिटी हो गया, जैसे थ्रेटिंग मैसेज आप उसको भेज रहे हो, ईमेल, फ़ोन कॉल कर रहे हो, सोशल मीडिया के थ्रू आप उसको डरा रहे हो, तो ये aggressive behaviour होता है। क्लियर। इसी तरीके से एक बिहेवियर और शो होता है, that is assertive behaviour. Assertive behaviour में क्या होता है कि a person stand up for his legitimate right in such a way that the right of other are not violated. Aggressive में क्या था, अपने ही लेजिट, अपने ही राइट्स के लिए आप स्टैंड हुए थे लेकिन सामने वाले की राइट को वायलेट कर देते थे। Assertive behaviour में क्या है कि आप अपने राइट्स के लिए स्टैंड होते हो लेकिन सामने वाले की राइट्स को वायलेट नहीं करते हो। यानी कि आपको अपना कोई काम करना है तो उसके चक्कर में आप दूसरे की राइट्स को वायलेट नहीं करोगे, उसको मारोगे पीटोगे नहीं, उसको बात करोगे, समझाओगे और अपना काम करवाओगे। तो shows respect for other person, यहाँ पे दूसरे पर्सन के लिए हम रेस्पेक्ट रखते हैं, एग्रेसिव में नहीं होता, वहाँ पे मारपीट देते हैं। Assertive behaviour is an honest, direct, appropriate expression of one's feeling, belief and opinion. यहाँ पे क्या होता है, ये ऑनेस्ट होता है और हम अपनी फीलिंग, बिलीफ जो भी हमारा है, हम सामने जा के सामने वाले के सामने अपनी बात रख देते हैं और उसको समझाते हैं। Often gets what he wants. यहाँ पे क्या होता है, ये Assertive behaviour है, बट ऑब्वियस होता है जब सामने वाले को आप रेस्पेक्ट करोगे तो बट ऑब्वियस होता है कि आपको क्या है, आपको जो चाहिए वो मिल जाता है। सामने वाले से रेस्पेक्ट करके, प्यार से बात करके, आप समझा फुसला बहला के आप अपना काम करवा लेते हो और सामने वाले को कोई दिक्कत भी नहीं होती, तो वो Assertive behaviour होगा। वहीं पे non assertive behaviour क्या हो गया कि जहां पे आप अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार के चले आते हो, non assertive behaviour अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारना, यानी कि behaviour in which the person's own right are violated by another, यानी कि आप ऐसा कुछ करते हो जिससे कि आपका ही राइट जो है वायलेट हो जाता है किसी दूसरे द्वारा और आपकी गलती होती है। तो रिलीव्स हिमसेल्फ, इस केस में क्या होता है, relieves himself in the situation by pretending how he would do things differently if it happens again. तो उस वक्त वो क्या सोचता है कि चलो ठीक है, इस बार हो गया कोई बात नहीं, लेकिन आगे मैं ध्यान रखूंगा कि आगे से ऐसा ना हो, या फिर अगर ऐसा होता है तो मैं क्या करूंगा जिससे कि मेरे राइट्स वायलेट ना हो। और इस टाइप के लोग क्या कहते हैं, जैसे लैक ऑफ आई कॉन्टैक्ट, कई लोगों को देखते होंगे आप कि वो आई कॉन्टैक्ट नहीं कर पाते हैं, वो हमेशा नीचे दाएं बाएं देखते रहते हैं, तो उनके अंदर कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस की कमी होती है और कॉन्फिडेंस की कमी होने की वजह से ये non assertive behaviour आता है, जहाँ पे आप अपने ही राइट्स को वायलेट करके चले आते हो, यानी कि आप अपना मजाक बना के चले आते हो। Non assertive behaviour का अगर कॉमन में बात करें कि आप अपना मजाक बनवा लेते हो, ठीक है। और Assertive behaviour में क्या हो गया कि आप अपना मजाक भी नहीं बनने देते हो, सामने वाले का भी मजाक नहीं बनाते हो, एसर्टिव हो गया। वहीं पे एग्रेसिव क्या हो गया कि आप सामने वाले का ही मजाक हमेशा बनाते रहते हो, तो ये एग्रेसिव हो गया। क्लियर? तो ये डिफरेंट टाइप के Interpersonal behaviour होते हैं। जब हम किसी दूसरे से इंटरेक्ट करते हैं, किसी दूसरे से बातचीत करते हैं, तो इस टाइप के बिहेवियर हम नॉर्मली शो करते हैं। वो कोऑपरेटिव भी हो सकता है, वो कॉन्फ्लिक्टिंग भी हो सकता है, वो एग्रेसिव हो सकता है, वो असर्टिव या फिर नॉन असर्टिव हो सकता है। Wish you all the best, keep watching.